हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे tamatar ki chutney. दो चम्मच देसी घी डालेंगे नॉर्मल चम्मच से, थोड़ा सा जीरा, हरी मिर्च, ये हरी मिर्च हमारी काफ़ी तीखी है इसलिए हम एक ले रहे हैं, हींग, थोड़ा से Kaju के टुकड़े डाल देंगे, हल्का सा हम चला लेते हैं। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। चार टमाटर को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये अगर वजन में लेंगे तो ये हमारा 250 ग्राम है और ½cup मटर। हल्दी, नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल लें। अब हम इसको ढक देंगे। टमाटर हमारे गल गए हैं। अब हम इसमें मसाला ऐड करेंगे। Dhaniya powder, लाल मिर्च पाउडर। अब इसको हम चला के दो मिनट और रखेंगे ताकि मसाला भुन जाए। मसाला हमारा भुन गया। अब हम इसमें एक cup से थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड करेंगे और इसी समय हम डेढ़ चम्मच चीनी डालेंगे। काफ़ी अच्छी ये चटनी लगती है खाने में, थोड़ी सी तीखी, थोड़ी सी मीठी, थोड़ी सी खट्टी, चटपटी सी। Paneer के टुकड़े डाल देंगे, चटनी हमारी तैयार है। और थोड़ी सी किशमिश हमने भिगो के रखी है पानी में, वो डाल देंगे। ऊपर से धनिया पत्ता। ये tamatar ki chutney आप ऐसे भी किसी पराठे या रोटी के साथ खा सकते हैं। ये मेरा स्टाइल है कुलचा विद tamatar ki chutney खाने का। अगर आपको पसंद आए तो आप भी एक बार बना के देखें।